वीडियो शुरू करने से पहले मैं तुम्हें ये बता दू कि इस वीडियो में इंटॉड़क्शन का पार्ट जोगी सिर्फ एक मिनिट का है उसे छोड़कर पूरी की पूरी वीडियो मैंने जो कुछ भी एक्ष्पलें किया सारा कुछ मैंने एनिमेशन की मतलब से एक्ष्प जैसे तुम्हारी ममी तुमसे कहती है बेटा जर्दो कीलोड टमाटर ले आना एक। हमएरे खंश करने के लिए नमबर चीजों का यूज करते हैं चीजों को समजने के लिए अब तुम यह पर सोच रहे होगे हम यह दू आपर बच्पन से सीखते हैं कि हमारे जो लेक्र बी और वन कौनसी चीस है वह इन चीज़ों को कैसे देखता है और अगर ऐसा है तो क्या हमआरे पास स्र edits of the vegan और 5 यूज करता है क्या कोई और numbers system नहीं है हमारे पास हाँ हमारे पास और भी numbers systems हैं और इस chapter । यानि कि class 11 के chapter नंबर टू डेट representation, इस chapter में हम यही जानने वाले हैं कि किते तरह के number systems हैं हमारे पास, उन्हें कैसे represent करते हैं और साथी में हम convert कैसे करते हैं, अलग-अलग number systems को एक दूसरे पर तो इस chapter में हम यही समझने वाले हैं कि हमारे computer है, वो numbers का use करके चीजों को कैसे समझता है, काफी अच्छे tips और tricks मैंने इस वीडियो में तुम्हें बताया है और आगे भी इस तरह के वीडियो आने वाली हैं, तो तुम्हें पता है कि अभी क्या करना है तुम्हें, तो वीडियो शुरू करते हैं, तो अब हम एक एक करके सारे number systems के बारे में जानने वाले हैं तो सबसे पहरे में बताने वाला हूँ, decimal के बारे में तो decimal जो है, इसमें हम लोग 0 से लेकर 9 तक किसी भी number का use कर सकते हैं, और इस से हम किसी भी number को या फिर किसी भी quantity को represent कर सकते हैं, इसका जो base होता है वो 10 होता है, और base यानि redix, और base solid redix जो है वो सेम चीज होती है, तो यह होता क्या है जैसे मैंने बताए कि 0 से लेकर 9 तक किसी भी number को हम use कर सकते हैं तो 0 से लेकर 9 तक total 10 numbers हो गए तो इस साब से मैं कह सकता हूँ कि decimal जो है, उसका जो base है यानि कि redix, वो 10 हो गया और यह एक positional value system है, इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि किसी भी digit का जो value है, वो उसके position पे depend करेगा, जैसे कि मैं एक number लेता हूँ 127 इसमें क्या है, कि सबसे जादा weight किस number का है, 1 का है क्योंकि वो hundreds में है तो 1 जो है, वो most significant digit हो गया, और 7 जो है वो least significant digit हो गया यहाँ पर हम यह दे सकते हैं कि यहाँ पर हमने 0 से लेकर 9 तक ही numbers का use किया हूँ है अब हम यहाँ पर एक fractional number का example ले लेते हैं, जैसे कि हमारे पास दिख रहा है 23.72 तो यहाँ पर हमारे पास integral part में 23 है और fractional part में 7, 2 है जो integral part का 2 है, वो 10th place पे है और 3 units place पे है 7 जो है, वो 10th place पे है और 2 जो है, वो 100th place पे है यहाँ पर हम एक example देख लेते हैं 179.234 इसे हम कुछ इस तरह से भी दे सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो कि हर इक digit को 10 के कुछ power पे लिखा हुआ है तो यहाँ पर मैं आपको बता दो कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर 9 लिखा हुआ है वो 10 के power 0 पे है तो इससे हमें यह पता चलता है कि वो 1th place पे है तो अगर हम इस चीज का sum करेंगे तो हमारे पास यह नमबर वापस आ जाएगा तो यहाँ पर यह जो चीज़ें है 10 to the power 2, 10 to the power 1, 10 to the power 0 यह सारी जो चीज़ें हैं इन्हें हम कहते हैं positional values या फिर weights तो अब हम बात करते हैं binary number system के बारे में तो binary number system में तुम सब जानते हों कि हमारे पास सिर्फ दो numbers है 0 और 1 इस हिसाब से जो base या फिर radix भी हम बहुत सकते हैं वो हो गया 2 तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी जब हमारे पास decimal number system में हम किसी भी number को ऐसे ही देख सकते है जैसे मैं अगर मैं खुद भी बोलू तो 50.93 अगर मैं ऐसे बोलो इसे तो इसका मतलब भी 50.93 और decimal number system में भी 50.93 है यानि कि हम decimal number system का use करते हैं तो हमें क्यों ज़रूरत पड़ी binary number system की या फिर और भी number systems की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी तो उससे पहले हम यह जानते हैं कि कम्प्यूटर जो है हमारा उसे कैसे यह समझ में आता है कि 0 कौन सी चीज है और 1 कौन सी चीज है वो इन सब को किस तरह से देखता है तो कम्प्यूटर जो है वो इन चीजों को समझता है voltage modulation की मदद से वो क्या करता है कि कभी अपना voltage बढ़ाता है फिर कभी अपना voltage घटाता है और उसे हम मान लेते हैं कि जब उसने voltage को बढ़ाया तो उसे हम 1 मान लेते हैं जब उसने voltage को कम किया है उसे हम 0 मान लेते हैं तो इस तरह से हम मानते हैं कि 0 और 1 है लेकिन computer जो है वो इस तरह से काम करता है कि वो voltage बस input ले रहा है कभी कम voltage जा रहा है उसके पास कभी जादा voltage जा रहा है तो अगर हम सिर्फ binary number system use करें हमें दो voltages की जरुवत पड़ेगी एक कम और एक जादा वहीं अगर हम decimal number system की बारे में बात करें तो वहाँ पर computer को 10 different voltages पे काम करना पड़ेगा तो इन में से कौन सा जादा efficient है? binary number system का use करना, जिसमें की सिर्फ 2 voltages का use करना हमें या फिर decimal number system का, जिसमें हमें बहुत सारे voltages पे काम करना पड़ रहा है तो obviously हमारे पास यह जो binary number system है, वो जादा efficient है इसलिए mostly हम जो use करते हैं, वो binary number system ही होता है यानि कि हम दो voltages पर ही काम करवाते है computer से अब तुम सोच रहे होगे कि हमारे पास जब binary number system है तो हमें बाकी के number systems की जिरूद क्यों पड़ी तो हमारे पास कुछ ऐसे quantities होती है जिन्हें जब हम represent करते है binary number system में तो वो 010101 ऐसा लिख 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 के बहुत बड़ा हो जाता है तो इस चीज़ को reduce करने के लिए हमारे पास और भी number systems है तो इस वचे से हम बाकी number systems का भी use करते है अब हम वापस आते हैं topic पे जो कि यह binary number system तो almost हर digital system में हम binary number system का use करते है और साथ में हम बाकी के number systems का भी use करते है इसमें हमारे पास दो symbols हैं जो कि यह 0 और 1 और यह एक positional value system है क्योंकि हम अगर किसी भी number को देखे तो हम उसे इस तरह से लिख सकते हैं यहाँ पर तुम देख सकते हो कि हमारे पास positional values है तो यहाँ पर तुम positional values भी देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक binary number को represent करके दिखाया हुआ है यहाँ पर जो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है वो most significant bit है और जो सबसे last में आ रहा है वो least significant bit है हमारे पास और अगर तुम्हें इसे decimal में convert करना है तो तुम्हें हर एक digit को positional values से multiply करना होगा तुम यहाँ पर देख सकते हो positional values कौन कौन सी है तो यहाँ पर मैं तुम्हें multiply करके दिखाता हूँ तुम्हें बस इतना ध्यान रखना है कि जो once place पर है वहाँ पर तुम्हें जो base है जो कि decimal के time पे 10 था और अभी binary के time पे 2 है तो जहाँ पर once place है वहाँ पर multiply करना है और 2 का जो power देना है वो 0 होना चाहिए उसके बाद तो तुम खुद से करी लोगे जैसे 3, इधर 2, इधर 1, इधर 0 ऐसे करके तुम करी लोगे और जब तुम इस चीज का सम निकालोगे तो तुम्हारे पास यह एक number आ जाएगा जो कि अभी है decimal form में आगे हम यह भी देखने वाले हैं कि इस decimal number को हम वापस से binary system में कैसे convert कर सकते हैं और अगर तुम convert करेगा तो तुम्हारे पास वापस यह जो 101 वाली form है इस पर आ जाएगा अब हमारे पास आता है octal number system इसमें जो है हम 0 से लेकर 7 तक किसी भी number का use कर सकते हैं किसी भी quantity को represent करने के लिए तो इसमें हम कह सकते हैं कि इसका जो base या फिर redix है वो 8 हो गया क्योंकि हम यहाँ पर 0 से लेकर 7 तक किसी भी number को use कर ले रहे हैं और यह भी positional value system है अब positional value system यहाँ पर 8 की power में होगी तो यहाँ पर मैंने एक octal number तुम्हें लिख कर दिखाया हुआ है तो यहाँ पर तुम देख सकते हो positional value से अगर हम multiply करें और वो जो सेम बात मैंने तुम्हें अभी तक बताई थी कि हम जो once place होता है यहाँ पर जैसे कि तुम्हारे once place यहाँ पर तुम्हें दिख रहा होगा यहाँ पर once place जो है वो one है तो once place में जो eight की जो power होगी वो zero होगी और उसके बाद तो फिर तुम करी सकते हो तो ऐसे करके हम यहाँ पर इसका sum निकाल सकते हैं अब हमारे पास आता है hexadecimal number system इसमें हमारे पास कितने unique symbols हैं इसमें हमारे पास 16 unique symbols हैं यानि कि हम यहाँ पर zero से लेकर 15 तक किसी भी digit को use कर सकते हैं लेकिन अगर हम यहाँ पर देखे तो हमारे पास जो है वो 9 के बाद यानि 10, 11, 12, 13, 14, 15 इन चीज़ों को हम direct नहीं लिखते हैं इन चीज़ों को हम लिखते हैं A, B, C, D, E, F A जो है वो 10 हो गया same entirely F जो है वो 15 हो गया और ये भी एक positional value system है यहाँ पर positional value के लिए हम जो use करेंगे वो number है 16 सबको add कर तो हमारे पास यह decimal system में आ जाएगा तो यह थे सारे number systems और अभी screen में जो तुम्हें table चो हो रहा है यह तुम्हें एक basic relationship दिखा रहा है कि कुछ numbers जो है वो कैसे अलग-अलग दिखते हैं hexadecimal, octa, decimal और binary में अभी इस video को pause करके इस table को अच्छे से समझ लो यहाँ पर तुम्हें एक pattern दिख जाएगा खासकर binary number system में अब देखो जैसा कि मैंने बताया था कि कभी-कभी हमारे पास कुछ ऐसे numbers आजाते हैं जिसे binary में represent करना बहुत ही जादा मुश्किल हो जाएगा तो उसके लिए हम बाकी के number systems को use करते हैं जैसे अगर हम hexadecimal का example लें तो अगर हमें कोई memory address को represent करना हो तो उसे अगर हम binary में करें तो बहुत जादा लंबा हो जाएगा यह और वही अगर हम इसे hexadecimal में convert करें तो यह हमारे पास बहुत short में आ जा रहा है साथी साथ हम colors को भी represent करने के लिए hexadecimal number system का use कर सकते हैं तो अब हम आते हैं number system conversion के ओपर यहाँ पर हम यह दिखेंगी कि हम अलग-अलग number systems को एक दूसरे में कैसे convert कर सकते हैं तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कि बहुत सारे conversions है decimal का binary में है binary का decimal में है और भी इस तरह के बहुत सारे conversions है लेकिन यहाँ पर तुम्हें दो conversions नहीं मिलेंगी सबसे पहला binary to hex और दूसरा hex to binary तो इन चीज़ों में क्या करना है सबसे पहले मान लेते हैं binary to hex है तो उसमें हमें क्या करना होगा कि binary को पहले decimal में convert करना पड़ेगा और पर decimal को हम लोग hex में convert कर सकते हैं Similarly, अगर hex to binary है तो उसी तरह से हम यहाँ पर भी decimal का help ले सकते हैं hex से पहले हम decimal में convert करेंगे और उसके बाद decimal से हम लोग binary में convert कर लेंगे इस तरह से कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने पूरे कुले चार्ट बना के रखा हुआ है कि conversion कैसे होती है। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले तीन rules आजाते हैं, यह मैं तुम्हें बता देता हूँ, सबसे पहला है कि किसी भी number system को अगर decimal में convert करना है, तो उसके लिए हम positional value method का use करेंगे, यह क्या है यह मैं आगे बताऊँगा, यहाँ पर जो second वाला है इसे तुम ध्यान से पढ़ोगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि for conversion in octal और hex, यानि octal या फिर hex का conversion binary के साथ में, यानि कि अगर तुम binary को convert करो, या तो octal में या तो hex में, या फिर octal या फिर hex को convert करो binary में, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम table को refer करेंगे, कौन से वाले table को, इस table को, और जब ये दोनों rules ना काम करें तो उस time पे हम क्या करेंगे जैसे कि number के दो parts होते हैं सबसे पहला integral और दूसरा fractional तो उसमें हम क्या करेंगे कि integral part को divide करेंगे और fractional part को multiply करेंगे किसे divide करेंगे किसे multiply करेंगे ये चीज़े में आगे बताने वालों तो यहाँ पर यह जो तियों चीज़े हैं यह पूरे चार्ट की summary है यह तो मैं शायद कहीं नहीं मिलेगा YouTube पे यह मनें खुद से बनाए हुआ है काफी मैनत लगी है तो तो मैं पता है तो मैं क्या करना है बार-बार याद दिलाएने की ज़रुवत नहीं है मुझे तो सबसे पहले हम बात करते हैं decimal to binary यादि decimal number को binary में कैसे convert करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक number ले लेते हैं 13 हम जाते ही कि एक integral number है यहाँ पर कोई fractional part नहीं है इसका तो सबसे पहले हमने लिया हुआ है 13 अब 13 को हमें convert करना है binary में तो binary में convert करने के लिए हमें क्या करना है, rules में आते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, keep dividing by 2 and store reminders from down to up, तो उसी तरह से हम यहाँ पर 13 को divide करते रहेंगे 2 से, तो यहाँ पर जब हम 13 को 2 से divide करेंगे, हमारे पास 6 आएगा, और remainder में बच जाएगा 1, फिर हम 6 को divide करेंगे 2 से, हमारे पास 3 आएगा, और remainder में बच जाएगा 0, फिर हम 3 को 2 से divide करेंगे, फिर हमारे पास 1 आएगा, और remainder में बच जाएगा वापस 1, फिर 2 से divide करेंगे 1 को, और हमारे पास 0 आएगा और remainder वापस 1 बच जाएगा यहाँ पर जो भी reminders आए हैं तो हमारे पास यह सारे के सारे reminders जो हैं वो opposite sense में यानि कि नीचे से उपर store करना है तो यहाँ पर लिखा हुआ है 1011 लेकिन हमें क्या store करना है 1101 नीचे से उपर तो हमारे पास यह जो decimal number है वो बनके आ जाता है 1101 और नीचे हमें आपर base लिख सकते हैं 2 ठीक है अब हम दिखते हैं कि decimal के fractional part को कैसे हम binary में convert करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है keep multiplying only the fractional part with 2 and store the integral part from up to down ठीक है तो अब हमें आपर एक example ले लेते हैं 13.8125 13 जो वो integral part है तो 13 को हम already convert कर चुके हैं 13 तो हमारे पास आ चुका है 1101 ठीक है तो यह 13 का conversion है अब हम यहाँ पर भी एक point लगा के 0.8125 इस चीज़ को जो कि fractional form में है इस चीज़ को हम convert करेंगे decimal में और उसके बाद लिख देंगे तो हम convert करेंगे 0.8125 को इसके लिए हम सबसे पहले 0.8125 को multiply करेंगे 2 से हमारे पास आ जाएगा 1.625 अब यहाँ पर हमारे integral part है 1 ठीक है 1 हम लोग यहाँ पर store कर चुके हैं फिर हमारे पास है 0.625 1 क्यों नहीं है क्योंकि यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने बोला कि सिर्फ fractional part को लेना है ठीक है store करना है आपको integral part को और वापस लेके जाना है fractional part को तो अब हमारे पास यहाँ पर बचा 0.625 into 2 फिर हमारे पास आगा 1.250 अब यहाँ पर 1 को फिर से store करेंगे 0.250 को फिर से 2 से multiply करेंगे फिर 0.250 into 2 अब हमारे पास आता है 0.5 यहाँ पर हमारे पास 0 आ गया यहाँ पर हम integral part का 0 store कर लेते हैं और फिर 0.5 को multiply करते हैं 2 से तब हमारे पास आ जाता है 1 यहाँ पर जब हमारे पास 1 आता है उस time पे हमें रुख जाना है और इसमें भी हम integral part को store कर लेंगे तो हमारे पास आ जाता है 1 तो जब तक हमारे पास यहाँ पर 1 नहीं आ जाता है तब तक हमें रुखना नहीं है हमें 2 से multiply करते जाना है fractional part को और integral part को store करते जाना है तो यहाँ पर तुम देख सकते हो तो हमें जो integral part को store करना था वो उपर से नीचे करना था यानि यह हमारे पास आजाता है 1101 तो अब हमारे पास 13.81254 convert करके आजाता है 1101.1101 तो अब हम convert करेंगे binary को decimal में तो हमारे पास यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी भी number system को तो अगर हम decimal में convert करना चाहें तो हम positional value method का use करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ multiply with positional values and add तो हम यहाँ पर क्या करेंगे जैसे हमारे पास एक मैं number ले लेता हूँ integral part में 1101 ठीक है अब हमें यहाँ पर सिर्फ integral part का देख रहा है 1101 इसे हमें convert करना है decimal में तो हम क्या करेंगे जैसा कि मैंने सिखाया है इनकी positional values को find करना तो यहाँ पर तुम देख सकते हो जो ones place में हमारे पास one है तो इस एसाब से हम बागी सारी positional values भी लिख सकते हैं तो अब हम क्या करेंगे हर एक digit को positional values से multiply करेंगे और उसके बाद बागी सबको add कर देंगे तो इस तरह से हमारे पास आजाता है 8 प्लस 4 प्लस 1 इसका sum करने के बाद हमारे पास आजागा 13 तो इस तरह से हमने 1101 जो की integral part है उस binary number का decimal में conversion कर लिया जो कि आए 13 अब हमारे पास एक fractional part भी है जो की 0.1101 इसे भी हम convert करेंगे decimal में तो उसके लिए क्या करेंगे यहाँ पर भी हम सारी positional values लिख लेते हैं और जब इसे हम solve करेंगे तो हमारे पास यह आजाएगा 0.8125 तो हमने integral part को अलग solve किया fractional part को अलग solve किया तो इसी तरह से हमें किसी भी number को integral part को अलग और fractional part को अलग solve करना है और बाकी हम बाद में इसे मिला सकते हैं अब हमारे पास है decimal to octal इसमें हमें क्या करना है integral part के लिए keep dividing by 8 and store the remainders from down to up और fractional part के लिए keep multiplying only the fractional part with 8 and store the integral part from up to down until you get 1 ठीक है तो अभी हमारे पास एक number है 34.246 तो यहाँ पर integral part जो है वो 34 है तो 34 को हम 8 से divide करते जाएंगे सबसे पर जब 8 से divide करेंगे तो हमारे पास आजागा 4 और remainder जो बचेगा वो है 2 फिर हम 8 से divide करेंगे फिर हमारे पास आजागा 0 अब जो remainder बचेगा वो 4 हो गया और हमें store करना है नीचे से उपर तो यानि कि 34 का जो conversion हो गया वो 42 हो गया octal form में अब हमें convert करना है fractional part को जो कि यह 0.246 तो इसमें हम क्या करेंगे हम fractional part को 8 से multiply करते जाएंगे और integral part को store करते जाएंगे और उपर से नीचे जब हम इसे store करेंगे तब हमारे पास एक बहुत बड़ा number आने वाला है तो कुछ इस type को दिखेगा वो number अब हमें देखना है octal को decimal में कैसे convert करते हैं यहाँ पर तुम देख सकते हो किसी भी number system को हमें decimal में convert करना है तो positional value method को हमें use करना है यहाँ पर भी यह लिखा हुआ है multiply with positional values and add simple है अभी तक तुम समझ चुके होगे तो जैसे कि हमारे पास एक number आ चुका है 34.42 तो 34.42 में हम सारे positional values लिख लेंगे और फिर multiply करके सबका sum निकालेंगे तो हमारे पास यह number आ जाएगा अब हमें देखना है octal number को binary में कैसे convert करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर देखो उसके लिए लिखा हुआ है refer table ठीक है तो अगर हम इस table को देखें तो हम octal को binary आराम से convert कर सकते हैं similarly हमारे पास अभी binary to octal है तो binary to octal के लिए हमें क्या लिखा हुआ है पर group by three and refer table यानि जितने भी numbers हैं उनको 3-3 में divide कर दो और अब अगर हम table को refer करें तो हमारे पास यह number मिलके आ जाता है अब हमारे पास है decimal to hex इसके लिए भी हम क्या करेंगा हम 16 से multiply करते जाएंगे integral part को और remainders को store करते जाएंगे यहाँ पर एक खास बात लिखी हुई कि कोई भी ऐसा remainder जो की 9 से जादा हो उसे हम A से लेकर F तक के form में store करेंगे जैसा कि मैंने बताया था कि 10 से लेकर 15 तक के सारे numbers को हम A से F में represent करते हैं similarly fractional part को हम 16 से multiply करते जाएंगे और integral part को उपर से नीचे store करते जाएंगे तो हमारे पास एक number आता है 4,23 इसे हम 16 से divide करेंगे तो हमारे पास 26 आजागा remainder बचएगा 7 फिर 26 को हम 16 से divide करेंगे हमारे पास आजाएगा 1 remainder बचेगा 10 याने की A और अब अगर 1 को 16 से divide करेंगे तो हमारे पास आजागा 0, यह मेंटर बचेगा 1 और अगर अब हम इसे नीचे से उपर तक store करें तो हमारे पास आजाता है 1A7 तो अब हमें दिखना है hex to decimal इसके लिए भी हमें क्या करना है multiply with positional values and add ठीक है, तो हमारे पास एक number है 356 इसे हम सारे positional value को साथ multiply करके हर डिजिट को add कर दे तो हमारे पास आता है 854 अब हमारे पास है binary to hex इसके लिए क्या लिखा हुआ है group by 4 and refer table यानि कि हमारे पास यह जब binary number आजाता इसे हम 4-4 में divide कर देते हैं और उसके बाद फिर अगर हम table देखेंगे तब हमारे पास आ जाएगा 2BA अब देख लेते हैं hex to binary इसके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है refer table ठीक है तो यहाँ पर हमारे पास जो number हो है 9F2 इसे हम जब table देखके refer करेंगे तो हमारे पास यह number आ जाएगा यहाँ पर हमें एक और चीज़ पढ़नी है जो कि यह binary addition तो binary addition क्या है तो हमारे CPU में तीन चीज़े होती है registers, control unit और arithmetic and logic unit तो यह जो ALU है यह decimal numbers में काम नहीं करता यह किसमें काम करता है binary number system में तो जब इसके पास कोई ऐसा case आता है कि दो binary numbers को इसे add करना तो वह कैसे करेगा क्योंकि 1 तो एक binary number हो गया और अगर हम 1 plus 1 कर दे तो ऐसे तो हम लिख सकते हैं 2 आ गया लेकिन 2 जो है वो decimal number system है तो हमें 1 plus 1 का जो value आएगा उसे भी binary number system में ही रखना है तो यहाँ पर 2 जो है वो decimal number है तो इसे हम convert कर दे binary में तो हमारे पास यह number आ जाता है लेकिन हमें क्या करना है हमें अभी binary numbers का addition सीखना है तो हमारे पास यहाँ पर कुछ cases आते हैं सबसे पहले 0 plus 0 इसे हम लिखेंगे 0 0 plus 1 इसे हम लिखेंगे 1 1 plus 0 इसे हम लिखेंगे 1 1 plus 1 इसे हम लिखेंगे 1 0 इसे हम pronounce करेंगे 0 with carry 1 से और हमारे पास एक lastly एक और test आजाता है जो कि यह 1 plus 1 plus 1 इसे हम लिखेंगे 1 1 और इसे हम pronounce करेंगे 1 with carry 1 यहाँ पर हम एक simple example लेते है binary addition का तो यहाँ पर हमारे पास उपर में एक number है 1111 उसके बाद हमारे पास एक number है 11011 इन दोनों को हमें add करना है और दोनों को हमें binary addition करना है ऐसा नहीं कि हमें 1 plus 1 2 लिख देना है हम यहाँ पर binary addition करना है तो 1 plus 1 हमारे पास आजाएगा 0 with carry 1 तो यहाँ पर 0 लिख देंगे ऊपर में carry 1 आजाएगा अब हमारे पास total क्या है 1 plus 1 plus 1 यहाँ पर हमारे पास आजाएगा 1 with carry 1 तो यहाँ पर 1 लिखेंगे उपर में एक और carry आजाएगा अब हमारे पास क्या है 1, 1 तो 1 plus 1 क्या होता है 0 with carry 1 तो हम यहाँ पर 0 लिख देंगे फिर वापस यहाँ पर 1 carry जाएगा फिर हमारे पास यहाँ पर तीन बार वान आ गया तो इसके लिए आगा 1 with carry 1 तो यहाँ पर हम 1 लिख देंगे फिर उपर में carry देंगे 1 तो यहाँ पर हमारे पास 1 plus 1 आ जाएगा 10 क्योंकि इससे पहला तो कुछ carry देने के लिए है नहीं हमारे पास तो हमारे पास यह जो binary number जो है वो addition करके हमारे पास आता है 101010 अब तुम यहाँ पर देख सकते हो ऊपर जो हमारे पास number है वो है 15 decimal में अगर हम बात करें तो वो 15 है फिर नीचे का जो number है वो है 27 और हमारे पास यह जो sum आया है यह है 42 तो अगर तुम यहाँ पर 15 प्लस 27 भी करके देखो तो भी तुम्हारे पास 42 आ जाएगा तो इस तरह से हम करते है binary addition और एक और चीज़ है यहाँ पर decimal addition यह तो simple addition जो कि तुम करते हो जैसे कि यहाँ पर हमारे पास number है 15 प्लस 27 तो यहाँ पर 5 प्लस 7 इक्वाल सु 2 आ गया यहाँ पर 1 carry 2 प्लस 1 और 1 यहाँ पर 4 हो गया तो यह simple addition है जिसे हम कहते है decimal addition तो इस तरह से हम करते है binary addition और decimal addition तो अब हम पढ़ने वाले है character string representation अब तक हम यह जान चुके हैं कि हमारा जो computer होता है वो numbers को किस तरह से recognize करता है लेकिन हम सब यह भी जानते है कि हमारा जो computer होता है वो letters और symbols को भी recognize कर लेता है लेकिन यह कैसे करता है यह वो करता है encoding scheme की मदद से encoding scheme क्या होती है encoding scheme वो code होती है जो computer को help करती है किसी भी letter symbols को समझने में तो हम क्या करते हैं हम keyboard से किसी की को सबसे पहला press करते हैं फिर हमारा जो keyboard होता है वो उस code को encoding scheme से भेज देता है हमारी computer की और और फिर हमारा computer है वो encoding scheme के ही मदद से उस code को वापस convert करके समझ लेता है कि यह कौन सा letter है कौन सा number है, कौन सा symbol है हमारे पास जो most popular encoding schemes है वो है ASCII इसे बहुत लोग ASCII भी pronounce करते है या फिर जो pronounce करना है करो और ये बहुत जादा use होता है इसका full form में American Standard Code for Information Interchange फिर हमारे पास आता है Unicode यानि Universal Code फिर हमारे पास आता है इसकी, इसे तुम्हें जो pronounce करना है करो इसका full form है Indian Standard Code for Information Interchange अब हमारे पास ये जो ASCII है ये एक 7-bit का code होता है और जैसा कि ये 7-bit का code है तो हम यहाँ पर total कितने characters store कर सकते हैं तो यहाँ पर 2 to the power 7 characters हम लोग store कर सकते हैं जो कि आगया 128 और इसमें जो है वो हमारे standard keyboard के सारे characters होता है अब हमारे पास आता है इसकी ये एक 8-bit का code होता है और अगर ये 8-bit का code है यानि कि इसमें total 256 characters हो गया है और इसमें जो है वो ASCII के भी सारे characters included है प्लस Indian script जैसे की देवनागरी, उडिया, गुजराती, बंगाली जो भी है अब हमारे पास है Unicode Unicode में क्या होता है कि सारे के सारे languages होता है जैसे ASCII में सिर्फ American English होती है और Indian में Indian scripts और ASCII भी होता है और वैसे ही Unicode में हमारे के पास सारे के सारे languages होता है क्योंकि इसका नाम है Universal Code यहाँ पर मैं तुम्हें सिंपल एक ASCII का चार्ट दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर तुम देख सकते हो कि किसी भी character को हम decimal में, octal में, hexadecimal इन चीजों में कैसे लिखते है तो जैसा है कि मेरे नाम राजनात है तो मैं क्या करूँगा हर एक letter को देखूँगा हर एक letter का जो ASCII में code है जो कि decimal में होगा उसे मैं वापस convert कर सकता हूँ binary में तो इस तरह से मैं अपने पूरे नाम को binary में convert कर सकता हूँ तुम भी एक बर जरूर ट्राय करना अब हमारे पास कुछ basic encoding terms है जो कि है सबसे पहले code space code space क्या होता है code space code का एक range होता है जैसे कि हमारे पास ASCII codes है इसका code space हो गया 0 to 127 अब क्या होता है कि 0 से लेकर 127 तक इसमें सारे character assigned है इसलिए इसका जो code space हो गया वो 0 to 127 हो गया अब आता है code point code point है नहीं total कितने characters है जैसे कि अभी मैंने बुला ASCII में 0 to 127 code space होता है तो 0 से लेकर 127 अगर हम count करें तो 128 आ जाता है तो इससे हम कह सकते हैं कि code point जो है वो ASCII के लिए 128 हो गया है और अगर हम वहीं हम बात करें Unicode के बारे में तो उसमें total 11,12,064 code points होते हैं अब हमारे पास कुछ types आती है Unicode Encoding Scheme की जो कि है UTF-8, UTF-16, UTF-32 इन सभी से हम किसी न किसी character को represent कर सकते हैं UTF-8 जो होता है वो 8 bits का होता है UTF-16 जो होता है वो 16 bits का होता है UTF-32 जो होता है वो 32 bits का होता है यहाँ पर तुम्हें एक बात और ध्यान रखनी है कि 1 byte जो होता है वो total 8 bits के बराबर होता है इसी के साथ हमारे यह chapter खतम होता है काफी सारे chapters अभी हैं जो मुझे upload करना है तो उसके लिए तुम्हारी बहुत जादा support लगेगी या फिर शायद तुम जब तक यह वीडियो देख रहे होगे तब तक काफी chapters की वीडियो आ चुकी होंगी तुम मिलते हैं अगले वीडियो में